एक तरफ सल्मान खान अपनी हालिया फिल्म राधी की वज़व से हर जगा चर्चा बठो रहे हैं तो दूसरी तरफ सल्मान ने फिर से एक ऐसा काम किया है जो किसी को भी उनका फैन बना दे कोरोना काल में सल्मान भी लोगों के लिए लड़ रहे हैं उनके लिए खाने से लेकर 700 तक का इंतिज़ाम कर रहे हैं और एक बार फ़र से सल्मान ने अपना योगदान कोरोना से जूज रहे लोगों के लिए दिया है सलमान की oxygen concentrator मुंबाई पहुच चुके हैं ऐसे में सलमान खान एक help line number जारी कर दिया है और ये service बिलकुल free यानि की initial को होने वाली है सलमान खान ने ऐसे 500 से जादा concentrators की खेप मंगवाई है जिससे की लोगों तक मदद मुहिया करवाई जा सके बतादे कि इस काम में सलमान खान की help Congress Party से तीन बार विधायक रहे बाबा सिदिकी और उनके बेटे जिशान सिदिकी कर रहे हैं हलाकि ये पहली बार नहीं जब बाबा सिदिकी और उनके बेटे जिशान और सलमान खान ने लोगों की मदद की हो तीनों ही मिलकर एक साथ काफी charitable काम करते हुए कई बार नज़राये हैं इस मौके पर बाबस सिद्धिकी ने ABP News से खास बातशीत की और बताया कि किस तरहे से उन्होंने इन Oxygen Concentrators की मदद से कोरोना मरीजों की मदद करने की तैयारी सलमान खान के साथ की है बाबस सिद्धिकी ने कहा की हम इन Oxygen Concentrators को पहले मुंबई में जरुवत मन्द मरीजों तक पहुँचाएंगे इसके लबा हम महराश्ट के अलग-अलग इलाकों में इन्हें मदद के तौर पर देंगे इतना ही नहीं जरुवत पड़ी और मांग बड़ी तो हम इन्हें महराश्ट के अलावा गोह बिहार आदी तमाम जगों पर मुफ्त में पहुचाने की कोशुश करेंगे यह Oxygen Concentrators अलग-अलग आकार और अलग-अलग शमताओं के हैं इनकी शमता 2 लीटर से 9 लीटर तक है और कोरोना मरीजों की जरुवत और मांग के मुताबिक इन्हें सप्लाई किया जाएगा वही उन्होंने सलमान की भी इंग्यूमन का भी शुक्रियादा किया है इसके साथ ही बाबा सिदिकी के बेटे जिशान सिदिकी ने एक पोस्त शेयर का लिखा की आपको बता दे कि सलमान और बाबा सिदिकी के बीच की बॉंडिंग काफी स्ट्रॉंग और खास है इतना ही नहीं दोनों के फैमिली रिलेशन भी बहुत अच्छे है घर की फंक्शन से लेकर किसी भी काम में सलमान और बाबा सिदिकी एक दूसरे के लिए शुर्कत करते ही करते हैं और यही एक बड़ा कारण है कि बाबस्तित की और सल्मान खान की एंजियो दोनों ही मिलकर कई सारे चरिटिबल काम करते हुए नसराते हैं